हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम विटामिनों पर आधारित सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, विटामिन की खोज किसने की थी? इसका राइट आंसर है option number B, C Funk. C Funk ने विटामिन की खोज की थी। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, विटामिन किस भाषा का शब्द है? विटामिन किस भाषा का शब्द है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, लैटिन भाषा का। तो विटामिन किस भाषा का शब्द है? लैटिन भाषा का ये शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर तीन, आँखों की रोशनी के लिए कौन सा विटामिन उत्तम होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आँखों की रोशनी के लिए विटामिन ए जरूरी होता है और इसका आंसर होगा option number A, vitamin A. अगला क्वेश्चन है हमारा, विटामिन को कितने प्रकारों में वर्गीकृत किया गया है? तो विटामिन को दो प्रकारों में वर्गीकृत किया गया है। पहला है जल में घुलनशील विटामिन और दूसरा है वसा में घुलनशील विटामिन। क्वेश्चन नंबर पाँच है, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अब देखिए, हम जान लेते हैं कि सभी विटामिनों के रासायनिक नाम क्या होते हैं और उनकी यदि कमी हो जाती है शरीर में तो उनकी कमी से क्या-क्या रोग हो सकते हैं। सबसे पहला है इसमें विटामिन ए। विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल और इसकी कमी से रतौंधी व जीरोफ्थैल्मिया रोग हो जाता है। दूसरा है हमारा विटामिन बी वन, इसका रासायनिक नाम है थायमिन और इसकी कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है। तीसरा है हमारा विटामिन बी टू, जिसका रासायनिक नाम है राइबोफ्लेविन और इसकी कमी से रोग होते हैं त्वचा का फटना और आँखों को, आँखों का लाल होना, इससे होने वाले रोग हैं। उसके बाद है विटामिन बी थ्री, जिसका रासायनिक नाम है पेंटोथेनिक अम्ल और इसकी कमी से बाल सफ़ेद और मंद बुद्धि होना, ये लक्षण इसमें होते हैं। उसके बाद है विटामिन बी फाइव, जिसका रासायनिक नाम है निकोटिनामाइड या नियासिन भी इसको कहते हैं और इसकी कमी से प्लेग्रा या फोर्डी सिंड्रोम नामक बीमारी हो जाती है। उसके बाद है बी सिक्स, जिसका रासायनिक नाम है पायरोडोक्सिन और इसकी कमी से एनीमिया और त्वचा रोग होता है। बी सेवन का नाम है बायोटीन, इसकी कमी से होने वाला रोग है लकवा, शरीर में दर्द और बालों का गिरना।
नेक्स्ट है हमारा विटामिन बी ट्वेल्व, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और काफ़ी बार परीक्षा में पूछा गया है। तो बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम है साइनोकोबालामिन और इसकी कमी से होता है एनीमिया और पांडु रोग। नेक्स्ट है हमारा vitamin C, very very important है ये भी। एस्कॉर्बिक एसिड इसका रासायनिक नाम है और इसकी कमी से स्कर्वी काफ़ी ज़्यादा पूछा गया है, स्कर्वी और मसूड़े का फूलना इससे होने वाले रोग है। उसके बाद है विटामिन डी, जिसका रासायनिक नाम है कैल्सीफेरोल और इसकी कमी से रिकेट्स, जिसे सूखा रोग भी कहते हैं, और ओस्टियोमलेशिया, ये होता है वयस्क में। जो सूखा रोग है ये होता है बच्चों में और जो ओस्टियोमलेशिया है ये होता है वयस्क में। नेक्स्ट है हमारा विटामिन ई, जिसका रासायनिक नाम है टोकोफेरोल और इसे सौंदर्य विटामिन भी कहते हैं। तो इसकी कमी से जनन शक्ति का कम होना ये रोग हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा विटामिन के, ये भी काफ़ी बार पूछा गया है। विटामिन के का रासायनिक नाम है फिलोक्विनोन और इसकी कमी से रक्त का थक्का न बनना ये जो प्रॉब्लम हो जाती है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? जो रतौंधी बीमारी है ये होती है विटामिन ए की कमी से। तो राइट आंसर है option number A, vitamin A. Next question, next question है हमारा, निम्न में से किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है option number B, vitamin B twelve. Next question है क्वेश्चन नंबर आठ, किस विटामिन को एंटी कैंसर विटामिन भी कहते हैं? इसका सही आंसर है option number A, vitamin A. Vitamin A को एंटी कैंसर विटामिन भी कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, जल में घुलनशील विटामिन है। जल में घुलनशील विटामिन आपसे पूछा है, इसका राइट आंसर है option number C, vitamin C. अब देखिए जल में घुलनशील दो विटामिन है, पहला है बी और दूसरा है सी। बी एंड सी जल में घुलनशील विटामिन है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, वयस्कों में होने वाली बीमारी अस्थि मृदुता या ओस्टियोमलेशिया, अभी अभी हमने पढ़ा है ओस्टियोमलेशिया किस विटामिन की कमी से होता है, जिसमें हड्डियां कमज़ोर हो जाती है। तो ये है हमारा option number D, vitamin D इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह, विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग है। विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? Option number B, beri beri. तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर बारह, मछली के यकृत में कौन सा विटामिन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो कौन सा विटामिन है ये? Vitamin D. Option number B इसका राइट आंसर होगा, विटामिन डी। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर तेरह, विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या होता है? तो विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? अभी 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 हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था। इसका बी वन का रासायनिक नाम है थायमिन। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा थायमिन। अगला क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर चौदह है, विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन बी टू का इसमें रासायनिक नाम पूछा है तो इसका आंसर है option number B, riboflavin. Riboflavin किसका नाम है? विटामिन बी टू का नाम है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, मसूड़ों में खून आना किस विटामिन की कमी के कारण होता है? ये भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। मसूड़ों में खून आना किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो इसका का सही आंसर है option number C, vitamin C की कमी से ये रोग हो जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर हमारा सोलह, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? तो डी का रासायनिक नाम क्या है? कैल्सीफेरोल। इसे आप याद रखेंगे कैल्शियम से, क्योंकि जब हड्डियों में कैल्शियम की कमी हो जाती है तो क्या होता है? हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती है, और हड्डियों का कमज़ोर होना किस विटामिन की कमी से होता है? विटामिन डी की कमी से। तो डी का रासायनिक नाम क्या है? कैल्सीफेरोल इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड इसका रासायनिक नाम होगा। ऑप्शन नंबर हमारा सी इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह क्या है? आंवले में कौन सा विटामिन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो आंवले में, आंवला चूंकि खट्टा होता है तो इसमें विटामिन सी पाया जाता है। इसका सही आंसर है option number C, vitamin C. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर उन्नीस, रिकेट्स, जिसको अभी अभी हमने पढ़ा है, सूखा रोग जिसको बोलते हैं, रिकेट्स रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो ये होता है हमारा विटामिन डी की कमी से। तो राइट आंसर है option number D, vitamin D. Next question हमारा है, नेक्स्ट क्वेश्चन, विटामिन का मुख्य कार्य क्या होता है? तो विटामिन का मुख्य कार्य क्या होता है? भोजन के उत्प्रेरक के रूप में कार्य करना इसका मुख्य कार्य होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है हमारा, मानव शरीर में विटामिन कहाँ संचित होता है? तो मानव शरीर में विटामिन कहाँ संचित होता है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यकृत में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, यकृत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बाईस, सूर्य के प्रकाश में कौन सा विटामिन पाया जाता है? जो सूर्य का प्रकाश होता है उसमें कौन सा विटामिन होता है? विटामिन डी। तो इसका राइट आंसर होगा option number D, vitamin D. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर तेईस, निम्न में से कौन सा विटामिन रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है? रक्त का थक्का बनाने में कौन सा विटामिन मदद करता है? इसका सही आंसर है Option number A vitamin K. Very very important question है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर चौबीस, किस विटामिन को सौंदर्य विटामिन भी कहते हैं? इसका राइट आंसर है option number D vitamin E. Vitamin E को क्या कहते हैं? सौंदर्य विटामिन। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, गाजर में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो जो सब्जियां होती है, ज़्यादातर सब्जियों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? विटामिन ए। तो गाजर में कौन सा विटामिन पाया जाता है यहाँ पर? विटामिन ए। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने विटामिनों पर आधारित सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ फिर से मुलाकात होगी। और जिन छात्रों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो चैनल को जा कर के सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि जो नेक्स्ट वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन उन तक पहुंच सके और कोई भी इम्पोर्टेंट वीडियो मिस ना हो।